हांजी नमश्कार आप सभी का स्वागत है मेरे प्यार से चैनल नोलीज धर्शीत में जैसा कि आप सभी को पता है कि कल 11 महीं है और हर्याना पुलिस रिजल्ट पर हाई कोट के अंदर सुनवाई है तो कल क्या फैसल आएगा हम आपको आज ही बता देंगे सुतरों के वाले से बड़ी खबर आई है कि दього को बता है कि ال 3 तरीक के पहला तरीक्न कलने का सिंपल पहले से बढ़ेंता अई है उस पर जो रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि सिंपल तरीके से अगर आपको रिजेल्ट निकालना है तो आप पहले भी करते हैं कोटिकेस में जाने ही क्या जूरत है प्रेसेंटाइल तरीक का एक दूसरे नंबर पर है वो जो है वो चलने का नहीं क्योंकि उसको पर पहले से कॉंस्टेबर वाड़ों का भी वो कोट केस डल रहा है तो वह भी विवादू के अंदर हो भी मतलब रिजेक्ट करते जाएगा तीसरा जो है नब्य परसेंट चांस है कि एक वी प्रेसेंटाइल के साब से आपका रिजल्ट अर्याना पुलिस वाड़ों को बना दिया जाए के तो कल जो है एक है उसी केंदर है पेश किया जांगा तो अब जो है आईकोर्ट थोड़े दिन का अगले डेट देगा और उस अगली डेट पर वह सुनवाई होगी और उसी जो अगली डेट होगी उसकें vibration लिया जाएगा कि किस तरीक के से आप कर रिजल्ट आएगा कल अ अगर तिन और फिर विल्कुल SMT जता देती है तो HSC को जो और नहीं चोथे है पांच वे फॉर्मूले लाने होगे लेकिन ज्यादा चांस याईगी हाई कोट जो है वो अगली डेट दे देगा अगर अगली डेट की बात करें तो वो इसी महीने के अंदर होगी और पांच या जो इतनी लंबी डेट नहीं जाएगी अभी जो है सरकार्यों पर दबाव है तो दस या पंदर दिन के अंदर इस पर सुनवाई हो जाएगी बिल्कुल जो है 90% आप लिखा लीजिए जो है एकवी प्रेसाइटाल के तरीके से जो है HSC result बनाएगा अगर कुछ आई कोट जो दी जाएगी कल रिजल्ट आने की बिल्कुल एक प्रेसेंट भी चांस नहीं है बाकिए अगर HSC अपडेट पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े दन्यवाद